Comedian Kapil Sharma इन दिनों सुर्खियों का हिस्सा बने हुए हैं। सोशल मीडिया पर kapil sharma के बारे में बुराई की जा रही है। The kashmir files के डायरेक्टर विवेक अग्निहोत्री ने kapil sharma और उनके शो पर आरोप लगाया था कि उनकी फिल्म की टीम को शो में बुलाया नहीं गया था, जिसके बाद से सोशल मीडिया पर kapil sharma के बहिष्कार करने की अपील होना शुरू हो गई थी। कपिल को भी लोग खरी खोटी सुनाने लगे थे, मगर कॉमेडियन ने इस पर कोई भी रिएक्शन नहीं दिया था। अब इस मामले पर फिल्म के एक्टर anupam kher ने सच बता दिया है, जिसके बाद कॉमेडियन ने चैन की सांस ली है। कपिल ने anupam kher को सच बताने के लिए शुक्रिया भी कहा है। आपको बता दें कि anupam kher ने एक न्यूज़ चैनल को इंटरव्यू दिया था, जहां पर उन्होंने इस विवाद की सच्चाई बताई थी। जब एक्टर से एंकर ने पूछा कि kapil sharma show एक कॉमेडी शो है, इसमें इतना गहरा मुद्दा डिस्कस किया जा सकता है क्या? इस पर anupam kher ने सच्चाई बताते हुए कहा, मुझे कहना होगा कि कपिल की तरफ से मेरे पास फोन आया था। anupam kher ने आगे कहा, मैंने अपने मैनेजर से कहा था कि फिल्म बहुत सीरियस है, इसके लिए मैं शो में नहीं जा सकता हूं। कपिल की तरफ से दो महीने पहले ही मेरे पास फोन आ गया था। मैं शो में इसलिए नहीं गया क्योंकि ये एक फनी शो है और ये फिल्म काफ़ी सीरियस है। anupam kher का ये वीडियो शेयर करते हुए kapil sharma ने इसे ट्वीट किया है। उन्होंने ट्वीट में लिखा, मेरे खिलाफ लगे सारे इल्ज़ामों को गलत साबित करने के लिए शुक्रिया पाजी, और उन सब दोस्तों को भी शुक्रिया जिन्होंने बिना सोचे और बिना सच जाने मुझे इतनी मोहब्बत दी। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। आपको बता दें, विवेक अग्निहोत्री को उनके एक फैन ने कहा था कि वो उन्हें the kashmir files को प्रमोट करने के लिए the kapil sharma show में जाना चाहिए। तब विवेक ने कहा था कि शो में उन्हें आने के लिए मना कर दिया गया है। इसके बाद से ही सोशल मीडिया पर kapil sharma को बॉयकॉट करने की मांग की जाने लगी थी। साथ ही उनकी और उनके शो की खूब निंदा भी की जा रही थी। अब इस विवाद पर फुल स्टॉप लगता हुआ दिखाई दे रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, Aaj Ki Khabar.